हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। तो आज मैं मूली के पत्ते की भाजी बनाने वाली हूँ। मूली के पत्ते को अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए, पका हुआ और ख़राब पत्ता इसे छांट कर निकाल कर फेंक दीजिए और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर एक साइड में रख लीजिए। अब आप इसमें मिलाएँगे बैगन। बैगन आप कोई भी ले सकते हैं, इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। बिल्कुल इस तरीके से मैंने साग भी काट ली है और बैगन भी काट ली है। आप चलिए इसे बनाते हैं। एक कढ़ाई को गर्म कीजिए, उसमें सरसों का तेल डाल दीजिए। वो भी जब गर्म हो जाए तब आप इसमें सरसों के कुछ दाने डाल दीजिए। मैं यहाँ पर एक चम्मच सरसों का दाना ली हूँ। अब आप इसमें सूखी लाल मिर्च तोड़कर दो तीन डाल दीजिए। जब ये अच्छी तरह से पक जाए, बिल्कुल इस तरीके से पक जाए, तब आप इसमें कटा हुआ बैगन डाल दीजिए। इसे मिलाते हुए अच्छी तरह से पकाएँ।
अब आप इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए, थोड़ा सा हल्दी डाल दीजिए और इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए पकाइए।
अच्छी तरह से इसे मिलाते हुए पकाइए। जब ये दो तीन मिनट तक पक जाए तो आप इसमें कटा हुआ मूली डाल दीजिए। यहाँ पर आप कद्दूकस करके भी मूली डाल सकते हैं, नहीं तो आप छोटे छोटे पतले टुकड़ों में भी मूली को काट कर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर दोनों ही तरीके से काट कर इसमें डाली हूँ और इसे अच्छी तरह से मिलाकर पकाइए दो तीन मिनट तक। फिर आप इसमें मूली के पत्ते को डाल दीजिए और अच्छी तरह से इसे मिलाकर पकाइए। बिल्कुल इसी तरीके से आप इसे पकाइए, लो फ्लेम पर पकाइए और इसे ढककर भी पका सकते हैं आप। यहाँ पर आप देख सकते हैं पककर ये तैयार हो गया है। तो अब आप इसे हम चेक करेंगे। यहाँ पर मैं एक मूली के टुकड़े को इस तरीके से ले रही हूँ और इसे दबा कर चेक कर रही हूँ। ये बिल्कुल ही पक गए हैं। तो अब मैं गैस को करूँगी बंद और इसमें आप अभी कटा हुआ हरी मिर्च डाल दीजिए। गैस बंद होने के बाद ही डालिए। कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता डालिए और अच्छी तरह से इसे मिला लीजिए।
यकीन मानिए, बहुत ही स्वादिष्ट भाजी तैयार होता है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता इसे पकाने में। अब आप इसमें एक चम्मच सरसों का तेल डाल दीजिए, जो कि भाजी को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बना देता है। तो आप इसे रोटी पराठे चावल के साथ खा सकते हैं। एक बार ज़रूर इस भाजी को बनाइए और मुझे कमेंट कीजिए कैसा बना। मेरे घर में तो ये सारे लोग पसंद किए हैं, बहुत अच्छा लगा है सभी लोगों को खाने में। तो आप भी अपने घर में एक बार ज़रूर बनाएँ और खाएँ, इसमें कुछ भी ज़्यादा नहीं पड़ा है, आसान तरीके से बना।